नमस्कारम, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल GS Study 94 में। और दोस्तों मैं यश, जैसा कि आप जानते हैं Danik Jagran के जो मुख्य पृष्ठ का भाग है जिसे हम संपादकीय के नाम से जानते हैं, वहाँ पर जो भी लिखा होता है, जो मेन इशू होता है, जो बहुत ही रेलिवेंट होता है हम जैसे स्टूडेंट के लिए, चाहे वो यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपीएससी की हो, एसएससी की हो, सीपीएसआई हो, ठीक है, ऐसे तमाम तरह के जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं छात्र, उनके लिए बहुत ही बहुमूल्य है, बहुत ही इसेंशियल है इन चीज़ों को पढ़ना और अपने मित्रों जो उस योग्य हो उनसे तर्क वितर्क करना। तो दोस्तों को फिर हम चलते हैं एक नए विषय के साथ। लिखा असंतुलन बढ़ाने वाला फैसला, डॉक्टर ए के वर्मा। तो देखिए आप लिखा, बीते कुछ अरसे से व्यवस्थापिका और न्यायपालिका के बीच जो असंतुलन बढ़ा है उसे कृषि कानूनों पर सुप्रीम कोर्ट के ताज़ा फैसले ने और बढ़ाने का काम किया है। तो दोस्तों आज हम यहाँ पर जानेंगे कि ऐसा क्या चीज़ है जो व्यवस्थापिका और न्यायपालिका के बीच दिन प्रतिदिन असंतुलन बढ़ता चला जा रहा है और ये खाई इतनी ज़्यादा हो गई कि इसे पाटने के लिए, इसको भरने के लिए एक बड़ा संशोधन, एक नया कानून बनाना पड़ेगा। क्योंकि बार बार आपने देखा हो कि व्यवस्थापिका के बीच में जिस तरह से उसके कानूनों में उसके द्वारा बनाई और इम्प्लीमेंट की गई पॉलिसी में अतिक्रमण और हस्तक्षेप करती है न्यायपालिका, उससे कहीं ना कहीं लोकतंत्र और संविधान एक तरह के अव्यवस्थित ढांचे में जा रहा है। तो आज उसी के बारे में हम देखेंगे आखिर क्या हो गया है। यहाँ पर लिखा है, नए कृषि कानूनों के विरोध में कुछ किसान संगठन गत वर्ष नवंबर से ही दिल्ली की सीमाओं पर डेरा डाले हुए हैं। इससे उत्पन्न हुए गतिरोध को दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को एक पहल भी की। तो सबसे पहले मैं बता दूं और कह दूं कि हैप्पी मकर संक्रांति सभी लोगों को हमारी तरफ से और हमारे GS Study 94 के चैनल की तरफ से। अच्छे से रहिए, नहा धोआ के दाना भेली खाइए, गुड़ खाइए, जो भी है आपके पास अच्छे से इंजॉय करिए इस दिन को। तो आपको पता है दोस्तों, ठंड का मौसम है और इस समय जो कि दिल्ली का टेम्परेचर बहुत ही लो हो चुका है, कड़ाके की ठंड पड़ रही है। ऐसे में खुले आसमान के नीचे जिस तरह से किसान और उनके समर्थक आंदोलन कर रहे हैं, ये बहुत ही मार्मिक दृश्य है और हमारी भावनाएं उनके साथ हैं। पर मैं हमेशा कहना चाहता हूं कि दोस्तों, घेराबंदी करने से अच्छा है कि आप अपनी बातों को स्पष्टता और शालीन तरीके से रखें। इस प्रकार यदि आप घेराबंदी गतिरोध करेंगे, इससे जो विषय है और भी पेचीदा और बिगड़ जाएगा और इस समस्या का समाधान नहीं निकलेगा।
देखिए, अपनी बात कहने का कई प्रकार से तरीका होता है, ठीक है। यदि आप चाहते हैं आपकी बातें लोग सुने तो आप प्रभावशाली ढंग से कहें। प्रभावशाली ढंग का मतलब नहीं होता है कि टीचर आपकी बात नहीं सुन रहा है तो हो सकता है आप में कुछ कमियां हों, तो आप पहुंच के टीचर को तीन चार पड़ाका मार दें। इससे क्या है कि पूरा हल्ला हो जाएगा, भैया फलाने ने मार दिया। या फिर आप जो भी क्लासरूम में रखी बेंच है, कुर्सियाँ, उसको पटक के तोड़ने लगे। ये हो सकता है, पर ये जो कदम है, जो सोच है, ये हिंसा की तरफ ले जाता है, जो कि सही नहीं है हम भारतीय लोकतंत्र के लिए। शीर्ष अदालत ने 12 जनवरी को अपने निर्णय में तीन बातें एकदम स्पष्ट कर दी। पहली यही कि सरकार द्वारा पारित तीनों कृषि कानूनों को लागू करने पर आगामी आदेश तक रोक रहेगी। अब आपने देखा होगा कि जो पीआईएल होता है, पीआईएल का मतलब होता है याचिका, मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। जो पीआईएल याचिका होता है दोस्तों, हमेशा समाज और समूह जो व्यक्तिगत ना होकर सार्वजनिक उद्देश्य की पूरी करता है उसके लिए किया जाता है। तो दोस्तों उसी पीआईएल पे सुप्रीम कोर्ट ने उस कानून पे कुछ समय तक रोक लगा दिया है। दूसरी यही कि कृषि कानूनों के पारित होने से के पहले यानी पहले वाली न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी वाली व्यवस्था लागू रहेगी। और तीसरी यदि कि सरकार और किसान संगठनों के बीच मुद्दों को सुलझाने के लिए चार सदस्यीय समिति गठित होगी। अब देखिए, किसानों, जो भी किसान अपनी बातें रखना चाहते हैं, जो भी मनवाना चाहते हैं सरकार से, उनके लिए एक समिति का निर्माण किया जा रहा है, गठित की जा रही है, जिसके माध्यम से उन दोनों के बीच, किसान और समिति के बीच वार्तालाप होगी और जो भी निष्कर्ष निकलेगा उसे वहाँ पे इम्प्लीमेंट की जाएगी। इसमें भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष भूपिंदर सिंह मान, दो कृषि अर्थशास्त्री डॉक्टर प्रमोद जोशी और अशोक गुलाटी के साथ ही शेतकारी संगठन के अध्यक्ष अनिल घनवट शामिल होंगे। समिति दो महीने में न्यायालय को अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। कानूनों के अमल पर रोक को लेकर महान्यायवादी के के वेणुगोपाल ने चुनौती पेश की और तर्क दिया कि स्वयं न्यायालय ने भावेश परिस बनाम भारत सरकार, हेल्थ फॉर मिलियंस बनाम भारत सरकार और उत्तर प्रदेश बनाम हरिंद्र सिंह आदि मामलों में इसके उलट निर्णय दिए हैं। तमिलनाडु, राजस्थान और भारतीय किसान यूनियन के वकीलों ने समिति के समक्ष पेश होने का आश्वासन दिया, जबकि भारतीय किसान संघ ने कानूनों का स्वागत किया और शंका जताई कि उन पर रोक से किसानों के दो करोड़ दस लाख रुपए मूल्य के फल नष्ट हो जाएंगे। मगर न्यायालय ने अपने आदेश को असाधारण बताया और उम्मीद जाहिर की इससे सरकार और किसानों के मध्य गतिरोध दूर होगा और किसान अपने खेत खलिहान की ओर लौट जाएंगे सकेंगे। तो मैं एक तरफ आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, मैं उससे गलत नहीं बताना चाहूँगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट कहीं न कहीं उसका प्रयास है कि जिस तरह से कई महीने से गतिरोध जारी है, दिल्ली के जो रहने वाले लोग हैं उन्हें तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, आवाजाही ठप पड़ी हुई है, पूरी तरह से दिल्ली को घेरा गया है किसानों के द्वारा, और जिस तरह से किसान भी पीड़ित चल रहे हैं किसान दिल्ली के अंदर इस ठंडी के मौसम में कई लोग मर भी चुके हैं। ठंड के मौसम की वजह से कई लोगों की तबीयत ख़राब हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ये चाह रहा है कि किसान की ये हालत ना हो। इससे क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत का एक नकारात्मक छवि बनेगा और उसका जो उद्देश्य है दोस्तों सही है। आप समिति बना के अपने माध्यम से बातें पूछ सकते हैं, रख सकते हैं। अन्यथा इसी तरह यदि आप सरकारों का घेराव करेंगे, रोड पे आकर अतिक्रमण करेंगे तो ना आपको लाभ होगा ना हमें लाभ होगा। एक कमरे के अंदर यदि एक व्यक्ति कुछ कहे तो स्पष्ट समझ में आता है, पर कमरे के अंदर पचास लोग हैं, पचासों लोग अपनी बातें रखें तो बस शोरगुल का माहौल होगा। इससे क्या है, कोई सुनेगा नहीं और ये कभी भी रेलेवेंट कम्युनिकेशन के अंदर नहीं आता है। समिति के सामने सभी को उपस्थित होने का अधिकार होगा, चाहे वे उसके पक्ष में हो या विपक्ष में। सर्वोच्च न्यायालय का यह निर्णय वास्तव में असाधारण है। सामान्यतः न्यायालय किसी कानून की संवैधानिकता की जांच करता है और किसी प्रविधान के असंवैधानिक पाए जाने पर उसे निरस्त करता है। वर्ष 1977 के केशवानंद भारती मामले से ही न्यायपालिका की शक्तियाँ न्यायपालिका की शक्तियाँ बहुत बढ़ गई हैं, क्योंकि सबसे क्योंकि तब से किसी भी वेट कौन है आधार पर निरस्त किया जा संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध, जबकि मूल ढांचों को अंतिम रूप से परिभाषित नहीं किया गया है। इस कारण पहले से ही व्यवस्थापिका और न्यायपालिका के संतुलन में बदलाव आ गया है, जिसे संविधान सभा के सदस्यों ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और संविधान सभा के विधिक सलाहकार बी एन राव आदि के नेतृत्व में बनाया था। सुप्रीम कोर्ट का हालिया निर्णय उस असंतुलन को न्यायपालिका के पक्ष में और दृढ़ करता है, जब हालांकि न्यायपालिका को शायद इसलिए ऐसा करना पड़ा कि उसके सामने तीन प्रकार की याचिकाएं थीं। एक जो नए कृषि कानून को चुनौती दे रही थी, दूसरी जो उनका समर्थन कर रही थी और तीसरी जो किसानों के धरने प्रदर्शन को अपने मौलिक अधिकारों का हनन मान रही थी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो तीनों कंट्रोडिक्शंस क्रिएट हो रही थी, इसलिए शायद उसने अच्छा कदम उठाया। यह भावना थी कि इससे कानूनों पर एक सकारात्मक विमर्श हो सकेगा और किसान अपने घर लौट सकेंगे, जिससे दिल्ली और आसपास के लोगों के मौलिक अधिकार भी संरक्षित हो सकेंगे। उधर आंदोलनरत किसान संगठनों के नेताओं ने यह कहकर सर्वोच्च न्यायालय की समिति के सामने जाने से इनकार कर दिया कि उसमें नियुक्त सभी सदस्य सरकार और नए कृषि कानून के समर्थक हैं, यह दुर्घा दुर्भाग्यपूर्ण है। अब एक चीज़ मुझे आप बताइए, जो लोग भी किसानों के आंदोलन का समर्थन करते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं किसानों का जो है कि तिरस्कार करता हूँ, किसानों का सम्मान नहीं करता हूँ। मैं भी एक किसान परिवार का छात्र हूँ, मैं उस पिता का बेटा हूँ जो खुद किसानी में लगे हुए हैं, मेरा परिवार लगा हुआ है। पर दोस्तों, स्थिति स्पष्ट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसे तो समस्या का समाधान नहीं होने वाला, क्योंकि आपने भी देखा होगा कि कभी-कभार क्या है कि किसान आंदोलन से हट के आतंकवादी आंदोलन टाइप आ जाता है। जिस तरह से तमाम तरह के जो लोग हैं, जो आपराधिक पृष्ठभूमि के लोग हैं, जो जेलों में बंद हैं, उनकी रिहाई के लिए देख सकते हैं आंदोलन होने लगता है, प्रचार प्रसार होने लगता है। तो ये चीज़ें गलत हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो समझ में मुझे आ रहा है कि कुछ बुद्धिजीवी हैं या कहीं मंद बुद्धि वाले लोग हैं जो हाईजेक करना चाहते हैं, जो किसानों का मंच है, जो किसानों की शक्तियां हैं, उसमें इतनी ताकत कि उस दिशा को गलत तरीके से मोड़कर अपने स्वार्थों की पूर्ति, अपने स्वार्थों का उद्देश्य पूरा करना चाहते हैं। किसानों बेचारों को पता भी नहीं पड़ा इस चीज़ का। तो ये कहीं ना कहीं अराजकता और अंधकार की तरफ ले जाता है। किसान भाइयों को सचेत होना चाहिए। न्यायालय पर आरोप लगाने जैसा है कि उसने समिति गठन भेदभाव किया है। अब देखिए, अब उस वो सब क्या कर रहे हैं, जो आंदोलन में जो बड़े दिग्गज लोग हैं, जो नेतृत्व कर रहे हैं किसानों का, वो कह रहे हैं भैया ये जो समिति गठित की जा रही है इसमें पूरी तरह से जो सरकार के साथ हैं वही लोग हैं, तो इनसे हम क्या बात करें, तो आपको बना लिया जाए। वहाँ पे एक तरह से नेता बनने की होड़ मची हुई है। कुछ लोग ऐसे शख्स भी हैं जो लोकप्रियता हासिल करना चाहते हैं कि नहीं भैया मुझे वहाँ पे बैठाइए, फलाने को मत बैठाइए। इससे स्पष्ट है कि आंदोलन के असली नेता वे जहाँ भी बैठे हैं उनकी मंशा टकराव की है। न वे संसद के कानून मानेंगे, न कार्यपालिका के साथ वार्ता कर समझौता करेंगे और न ही न्यायपालिका के निर्देशों का पालन करेंगे। यदि ऐसे नेतृत्व को अराजकतावादी और संविधान विरोधी न कहा जाए तो क्या कहा जाए। ये नेता 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस की परेड पर ट्रैक्टर तमाशा करना चाहते हैं, जो किसी भी देश और सरकार के लिए पूरी दुनिया में लज्जित करने वाली घटना होगी। कोई भी सरकार उसे बर्दाश्त नहीं करेगी। किसान आंदोलन संभवतः किसानों का रहा ही नहीं, उसे खालिस्तानियों ने हाईजैक कर लिया है कि है, जैसा कि इंडियन किसान यूनियन ने आरोप लगाया भी है कि प्रतिबंधित संगठन सिख फॉर जस्टिस किसान आंदोलन को उदारतापूर्वक वित्तीय मदद कर रहा है।
महान्यायवादी वेणुगोपाल ने इस संबंध में न्यायालय के समक्ष गोपनीय साक्ष्य रखने का प्रस्ताव भी रखा। बहरहाल तमाम समाधान तलाशने के बीच किसान संगठनों की एकमात्र मांग है कि वे कानूनों की वापसी से कम पर कोई समझौता करने को तैयार नहीं है। यह तो लोकतंत्र को भीड़तंत्र बंधक बनाने जैसा है कि या तो हमारी मांग मानो या हम धरना प्रदर्शन जारी रखेंगे। आंदोलनों का स्वरूप सुधारात्मक हो यह तो समझ में आता है, लेकिन वह इतना कठोर और प्रतिरोधात्मक हो यह लोकतंत्र की भावना के प्रतिकूल है। आखिर करोड़ लोगों ने सरकार को चुना है, उनकी तो कोई आवाज़ ही नहीं रह गई। असल में सरकार ही उनकी आवाज़ है। यद्यपि अभी तक किसान आंदोलन शांतिपूर्ण रहा है और अदालत ने भी इसकी सराहना की है, परंतु पिछले वर्ष जैसी हिंसक और सुनियोजित वारदात दिल्ली में हुई, वैसे ही किसी घटना की आशंका से इनकार भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि ऐसे धरने प्रदर्शन में अराजक और समाज विरोधी तत्वों का घुस जाना बहुत आसान है। अब आपने देखा कि दोस्तों, हाँ, सीएए को लेकर जिस तरह से दिल्ली में हिंसा हुई, जिस तरह से लोग करोड़ करोड़ों की संपत्तियां नाश हुई, सैकड़ों लोगों के घर जल गए, कई लोग मारे गए, तो इसमें सबसे बड़ा जो उद्देश्य छुपा हुआ था, जो हमारे देश को जलाने और तोड़ने की बात कर रहे थे, वो बहुत खुश हुए। तो सरकार और प्रशासन को डर है कि दोस्तों ऐसे ही किसी गलत उद्देश्यों की तरफ ये आंदोलन न चला जाए, इसलिए सरकार हर प्रयास कर रही है कि इन्हें जल्दी से जल्दी अपने घर, अपने वतन, I mean अपने अपने जन्म क्षेत्रों को लौटा दिया जाए। वे कब उसे हिंसक मोड़ दें उसका उत्तरदायित्व तो किसान संगठन लेंगे नहीं। ऐसे में यह बहुत आवश्यक है कि उन किसान, उन तत्वों को चिन्हित किया जाए जो किसान आंदोलन की दिशा तय कर रहे हैं। उन समाज विरोधी तत्वों पर कड़ी निगरानी रखी जाए जो इसे हिंसक दिशा में मोड़ सकते हैं, और वे सभी कदम उठाए जाएं जिससे कि गणतंत्र दिवस पर कोई अप्रिय और लज्जित करने वाली घटना घटित न हो। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।